GDP में ना एक चीज याद रखिएगा, दो चीजों का होना जरूरी है। एक समय फिक्स रहना जरूरी है, ये ना कि आप 2030 का 2005 का उत्पादन 2026 में जोड़िए, ऐसा नहीं हो सकता है। जो साल है उसी साल का आप GDP निकालेंगे। कोई पिछले साल या अगले साल का GDP का आप अनुमान लगा सकते हैं कि अगले साल हमको इतना उत्पादन होगा, लेकिन GDP हमेशा फिक्स समय में निकाला जाता है, एक साल के लिए। GDP कितने साल के निकाला है? एक साल। एक साल के लिए GDP निकाला जाता है। और GDP निकालने के लिए सीमा का निर्धारित होना जरूरी है। आप अपने खेत का GDP निकाल रहे हैं तो अपने खेत का रखिए, पड़ोसी वाला मत नाप दीजिएगा, उन्हों की यहाँ चार बीघा वो लोग आलू, ऐसे नहीं होगा। अगर आप बिहार का GDP निकाल रहे हैं तो केवल बिहार को शामिल करेंगे। अगर आप दिल्ली का निकाल रहे हैं या यूपी का निकाल रहे हैं तो केवल किसका रखेंगे, उसी जगह का। जैसे हम भारत का निकालते हैं, जैसे अलग अलग स्टेट का निकाल के क्या ही करेंगे, पूरे इंडिया का निकालते हैं तो उसमें कभी भी गलती से भी इंडिया के बाहर का कोई जगह नहीं आना चाहिए। अंडमान निकोबार आएगा क्योंकि हमारे इंडिया का है, लक्षद्वीप आएगा हमारे इंडिया का है, भले थोड़ा सा मुख्य जमीन से दूर है लेकिन है हमारे इंडिया का ही। लेकिन अमेरिका का उत्पादन भारत की GDP में आ गया तो याद रखिएगा GDP में एक समय निर्धारित होना जरूरी है, दूसरा सीमा का निर्धारित होना जरूरी है, क्योंकि इसमें आपको घरेलू उत्पाद शामिल करना है और अमेरिका आपका घरेलू उत्पाद नहीं है, अमेरिका आपका घरेलू उत्पाद नहीं है। रेडी है आप लोग पढ़ने के लिए? तो GDP में समझ में आता है आपको, ग्रॉस मतलब टोटल, घरेलू मतलब भारत के लिए। अभी हम देश का GDP निकाल रहे हैं तो यहां घरेलू का अर्थ क्या हो जाएगा? भारत। और बिहार का निकालेंगे तो घरेलू का अर्थ क्या हो जाएगा? बिहार। झारखंड का निकालेंगे तो झारखंड। तो घर सकल घरेलू उत्पाद, सकल घरेलू उत्पाद समझ में आ गया कि नहीं आ गया? सकल घरेलू उत्पाद जो हो गया GDP, तो इस सकल घरेलू उत्पाद में हम किसको शामिल करेंगे अभी? भारत को। क्या भारत के बाहर का कोई चीज GDP में आएगा? GDP में नहीं आ सकता है। और अब उसी का भाई है यहाँ पे सकल राष्ट्रीय उत्पाद। सकल मतलब समझते हैं टोटल, उत्पाद मतलब प्रोडक्शन। अच्छा बताइए यहाँ पे प्रोडक्शन में हम केवल वस्तुएं रखेंगे या सेवा भी? हाँ दोनों, सेवा और वस्तु दोनों रखेंगे, सेवा और वस्तु दोनों रखेंगे। समझ में आ गया कि नहीं? सॉफ्टवेयर कंपनी क्या है? सेवा है, सॉफ्टवेयर कंपनी। और वही अगर हार्डवेयर कंपनी, एसी क्या है? वस्तु है। एसी क्या है? हम क्लास ले रहे हैं, सेवा। हम एक आध पीडीएफ दे देंगे वो वस्तु है, लेकिन मुख्य रूप से क्या है? सेवा है, मुख्य रूप से सेवा। ब्यूटी पार्लर में गए, सेवा है, सामान कौन चीज करके देगा आपको? सैलून में गए, क्या है? सेवा है। कौन चीज का उत्पादन करके दे दिया, जैसा है वैसे नहीं है तो पोत पात देगा कुछ और, खत्म कहानी है। यहाँ पे एक्स्ट्रा क्या करेगा यहाँ पे? हाँ अच्छा वो में कोर्स होता है, पोतले का कोर्स। हाँ होता तो हम सब लोग को आता है, कटोरा लो, जोन जोन चीज मिलाना है, एक बार सानो खूब अच्छा सतुआ ऐसा, चलो आ जाओ, कुर्सी टेढ़ करो, कुर्सी टेढ़ करो।
नहीं समझा। इसमें कोर्स की क्या ज़रूरत है? लेकिन होता है कुछ, हाँ? कुछ कुछ कोर्स लड़कों के लिए कोर्स की ज़रूरत नहीं है। हाँ, तो वस्तु और सेवा दोनों को रखेंगे कि नहीं रखेंगे? हाँ, दोनों को रखेंगे। अब इसमें क्या चीज का मेन झमेला है समझिए। हम सपोज कीजिए कि हमने आपको एक सीमा निर्धारित कर दिया, क्योंकि GDP के लिए सीमा का निर्धारित होना जरूरी है। अब देश में लाखों किस्म के प्रोडक्ट बनते हैं, लाखों की संख्या में करोड़ों प्रोडक्ट बनते हैं। किस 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 रखिएगा, सुई से लेकर हवाई जहाज तक। अगर आप केवल ग्रोसरी आइटम समझिएगा तो उसमें कितना हो जाएगा, किचन आइटम का अलग हो गया, सफाई का आइटम अलग हो गया, खाने पीने का कितना अलग चीज, बिस्कुटे का भारत में कम से कम दो हजार कैटेगरी होगा। नहीं समझ में आ गया? आई जो छोटका लइकन है सब ना, छोटका लइकवा सब GDP में बड़ा योगदान देता है सर। इन सोचन के वजह से कभी कुछ टेढ़े मेढ़े, कभी कुरकुरे, तो कभी ये, तो कभी वो, टॉफी, चॉकलेट, ये वो, दुनिया खिलौना वलौना सब GDP उन्हीं सब पे टिका हुआ है। अब अगर छोटका नहीं रहा सब तो GDP में से खिलौना का उत्पादन ही नहीं होगा। तो ये छोटका बहुत है सब, ये मेला वाला लगता है तो छोटका ने सबके वजह से, समझा के कि नहीं GDP के उत्पादन के वजह जैसे मान के चलिए टाटा कंपनी, कौन कंपनी? टाटा कंपनी। मान के चलिए टाटा कंपनी ने 600 रुपया का उत्पादन किया, कितने का? 600। तो केवल भारत में टाटा तो नहीं है, लाखों कंपनियां हैं, लाखों लिखेंगे तो आप कैलकुलेशन में रह जाएंगे, कॉन्सेप्ट गया बाहर में। और भारत में कई विदेशी कंपनी भी है, विदेशी कंपनी है जैसे एलजी है, होंडाई है, ये सब कंपनी। जैसे एलजी कंपनी कहाँ की है? विदेश में कहाँ है रे गधा कहीं का? आप ऑनलाइन वालों को नहीं समझाते बाबू, ऑनलाइन वालों को ही तो समझा रहे हैं। आप लोग दिखते नहीं हो ना, तो इसलिए फेस टू फेस नहीं होता, ऐसे बोल तो रहे हैं हम आपको, ठीक है। वो कह रहा है ऑनलाइन वाला सैमसंग लिख दीजिए सर, चलिए हम सैमसंग लिख देते हैं। सैमसंग विदेशी कंपनी, कोरिया, उत्तरी कोरिया का कहां से आएगा Samsung, South Korea. Samsung company Bharat में भी है। ऐसे क्या एक ही विदेशी कंपनी भारत में है? बहुत सारी कंपनियां हैं भारत में। मोबाइल कंपनी तो सब विदेशी है लगभग लगभग, तो वो भी है यहाँ पे। तो सपोज कीजिए कि सैमसंग कंपनी ने 200 रुपया का उत्पादन किया, सैमसंग कंपनी ने 200 रुपया का उत्पादन किया, किसी को दिक्कत? अब ये बताओ, GDP में हम देश के अंदर उत्पादित हर एक चीज को रखते हैं, चाहे वो हमारा है या हमारा नहीं है। अब बताइए, टाटा कंपनी 600 का उत्पादन किया, सैमसंग ने 200 कंपनी। हमारे यहाँ बहुत सारे लोग विदेश में काम करते हैं, विदेश में काम करते हैं एनआरआई, सिवान, छपरा, गोपालगंज, बिहार का ये एरिया, साउथ में केरल चले जाएंगे, ये सब एरिया, बिहार में बहुत सारे लोग विदेश में काम करते हैं। तो विदेश में काम करने वाला व्यक्ति, हम किसी एक का नाम रख लेते हैं रमेश।
रमेश, रमेश है वो विदेश में काम कर रहा है। तो बताइए यहाँ GDP कितनी हो गई? GDP कितनी हो गई? छह दो आठ सौ। क्या हम इसमें विनोद का शामिल करेंगे? कभी नहीं शामिल करेंगे विनोद का। जैसे देश की सीमा गई, GDP से बाहर चला गया। GDP में आपका अपना है, वो हमको पता है कि विनोद जो यूएई में कमाया है ना पैसा, हम ही को भेजेगा। विनोद जो कमाया है वो कहाँ भेजेगा? इंडिया में ही भेजेगा। विनोद जो पैसा कमाया कहाँ भेजेगा? इंडिया में। लेकिन विनोद का पैसा हम इंडिया की GDP में शामिल नहीं करेंगे। हम अगेन बोले थे आपके खेत के बगल में पड़ोसी जो है उसका खेत का आलू का उत्पादन अपनी GDP में नहीं रख सकते हैं। तो विनोद भारत का ही है, कितना कमाया, कहां कमाया, लेकिन भारत की GDP में नहीं है, क्योंकि वह जो काम किया है वह उत्पादन में काम किया होगा और वो यूएई के GDP में शामिल हो गया होगा, भारत की GDP में शामिल होने नहीं देगा। ऐसे ही समझिए कि सैमसंग जो 200 रुपया यहां कमाई, क्या साउथ कोरिया में सैमसंग का ये 200 कमाई वहां की GDP में जुड़ा होगा? नहीं, यहां की GDP में जोड़ दिया। अब आपको अखड़ रहा होगा, एकदम लहर रहा होगा कि बाप विनोद छूट गई लो, तो यहां काहे नहीं लहर रहा है कि विदेशी को जोड़ लिए? बोलिए, विदेशी को तो एकदम जोड़ लिए, आज जोड़ दे GDP में यहाँ पे। अब विनोद वाला अखड़ रहा है कि पचास रुपया छूट गई लो। इसका मतलब GDP में ये मतलब ही नहीं है कि हमारा है भी या हमारा नहीं है, बस हमारे यहां प्रोडक्शन हुआ है तो हमारा GDP है। इसका मतलब GDP से थोड़ा मेन पूरा पैसा हमारे काम आने वाला नहीं है, क्योंकि एट अ टाइम जब आएगा फाइनल प्रॉफिट एंड लॉस वाला, तो हमारी GDP में से वो पैसा निकाल लिया जाएगा जो विदेशी कंपनी यहां आके कमाई है। तो GDP में बताइए विदेशी कंपनियों को शामिल करेंगे? गधो शामिल करेंगे। सैमसंग शामिल किया कि नहीं किया? तो विदेशी कंपनियों को भी शामिल करेंगे। GDP में विदेशी कंपनियों को भी शामिल करेंगे। करेंगे कि नहीं करेंगे? विदेशी कंपनी बस भारत के अंदर उत्पादित होनी चाहिए। क्या यह सैमसंग कंपनी कोरिया में जो उत्पादन की होगी वो भारत की GDP में आएगा? सैमसंग कंपनी पाकिस्तान में भी है, वहां की GDP में आएगा उसका, यहाँ पे हमारे GDP में नहीं आएगा। हमारी GDP कितनी हो गई? लेकिन अब आप बताओ बाबू, क्या रियल में ये 800 हमारे काम आने वाला है? ये हमारा घरेलू उत्पाद है, लेकिन हमारे राष्ट्र का नहीं है, हमारे राष्ट्र का नहीं। अगर हमें अपने राष्ट्र का निकालना है तो क्या करना होगा? क्या करना होगा? हमारा तो ये घरेलू उत्पाद है, घरेलू है ना, हमें अपने घरेलू नहीं चाहिए, हमें चाहिए राष्ट्रीय उत्पाद। बताइए क्या करें? सैंक्शन को हटा दें?
दिमाग लगाओ लोग, लाइव वाले आप ही लोग दिमाग लगाओ। हमें नेशनल लाना है, क्या लाना है? नेशनल, राष्ट्रीय उत्पाद लाना है। और यहां पे क्या है? घरेलू। जरूरी थोड़ी है घरेलू वाला चीज हमारा ही है, भारत में उत्पादन हुआ है लेकिन राष्ट्रीय उत्पाद नहीं है। घरेलू और राष्ट्रीय में अंतर समझ में आ गया? भारत के सीमा के अंतर्गत अगर कोई विदेशी भी उत्पादित कर देता है तो वो घरेलू में ही आ जाता है। समझ में आ गया कि नहीं? किसमें आ जाता है? घरेलू में, घरेलू में आ जाता है, बट वो राष्ट्रीय उत्पाद नहीं है। अगर हमें राष्ट्रीय उत्पाद निकालना है तो हमें क्या करना पड़ेगा? अपने GDP में से सैमसंग वाले को बाहर करना पड़ेगा और विनोद वाले को अंदर करना पड़ेगा, विनोद वाले को अंदर करना पड़ेगा। तो वो हमारा जो है घरेलू उत्पाद किसमें बदल जाएगा? राष्ट्रीय उत्पाद। घरेलू उत्पाद किसमें बदल जाएगा? राष्ट्रीय। बाकी यही विद्यार्थी को पगलाने के लिए लगाया जाता है, ये पगलाए रहे विद्यार्थी, संकट में रहे जीवन भर। समझ आ गया कि नहीं गया? इसको हटाते हैं हम यहाँ पे। अब बताइए ये हमारा क्या हो गया? GNP, यानी घरेलू उत्पाद क्या बन गया? राष्ट्रीय उत्पाद। घरेलू उत्पाद क्या बन गया? राष्ट्रीय उत्पाद। घरेलू उत्पाद राष्ट्रीय उत्पाद बदल गया। बताइए हमारे देश के ज्यादा काम में कौन आएगा, GDP या GNP? अरे उससे सैमसंग लेके उठा के लेके जाएगा यहाँ पे। हमारा GDP कितना है यहाँ? 800। तो GNP निकालो तो पहले तो GDP लिखना होगा। GDP, GDP कितना है? 800 प्लस विनोद, विनोद, विनोद 50 है, माइनस सैमसंग दो सौ, ज्यादा ही काट ले गया तो 850 माइनस 200, 650 ले। सोचा GDP दिख रहा था 800, और काम में आया 600, 650, काम में आया 650। ये तो गड़बड़ हो गया यहाँ पे। लेकिन फिर भी बताइए, आप खुद से सोच के देखिए, पहले तो हमें GDP निकालना पड़ेगा, GDP निकालने के बाद ही क्या निकलेगा? GNP. GDP निकालने के बाद ही क्या निकलेगा? GNP. किसी को कोई दिक्कत? इस 450 कैसे निकाल दिया? अरे गधा कहीं का, ओहो गधा नहीं है, गधा नहीं है वो। श्वेता कुमारी 450 कैसे आ गया? गधा नहीं है, गधा नहीं है वो। आगे बढ़े, गधा नहीं है वो, आगे बढ़े, निकल गया वो।
अरे गधा कहिए तो तुम आंसर लाने के लिए क्वेश्चन बदल देगा। बताओ, लड़का और लड़की दोनों लोग, GDP समझ में आया कि नहीं आया? भारत में सैमसंग कंपनी विदेशी है, एलजी विदेशी है, टेस्ला विदेशी है, ओप्पो, वीवो, रियलमी, ये सब क्या है? सब विदेशी है सर। GDP में तो शामिल होगा, लेकिन GNP में शामिल नहीं होगा, GNP में शामिल नहीं होगा। इसका मतलब आप विदेशी कंपनियों को भारत में ले आएंगे तो आपका GDP तो बड़ा होगा, लेकिन फाइनली जब GNP निकालेंगे तो अपना पैसा निकाल के लेके चला जाएगा। अब भारत में देखिए लाखों की संख्या में विदेशी चीज मिलेगा, लैपटॉप, गाड़ियां जो मिलेगी होंडाई की, टोयोटा की, ये जितनी, ये सब किसमें है? सब GNP में है, GDP में है, लेकिन GNP में नहीं जाएगा। तो क्या विदेशी कंपनियों को भारत में ज्यादा मौका देना चाहिए कि नहीं? दिक्कत इस बात से हुआ कि विनोद कमाया कम, तो हमें अच्छा कब होता है कि विदेशी कंपनियों को भी मौका दीजिए और भारत के ज्यादा से लोग ज्यादा जाएं विदेश में और कमा के धकाधक पैसा भेजे। समझ? विनोद रुकना नहीं चाहिए, समझ रहे हो विनोद? विनोद रुकना नहीं चाहिए। तो भारत में 55 लाख से ज्यादा लोग भारत के बाहर काम कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, विदेश में है वहां पे, और सैलरी उठाते हैं और धकाधक भारत में भेज देते हैं। नहीं भेज देते हैं, सैलरी तुरंत भारत में भेज देते हैं यहाँ पे, और तुरंत पैसा वैसा आ गया विदेश से, क्या हो गया, पैसा आ गया यहाँ पर, अब वो हो गया भारत के लिए फायदा। किसी को दिक्कत? तो जो विदेश में हमारे लाखों लोग कमा रहे हैं, वो जो पैसा भेज रहे हैं, यानी वो विनोद के जगह पे है, मतलब यहाँ एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे वो पैसा भेज रहा है, तो क्या उनका पैसा GDP में आएगा? लेकिन किसमें आएगा? GNP में। आप में से कितने लोग के भैया पापा ये लोग विदेश में काम करते हैं? विदेश में? तो बताइए, आप लोग के पिताजी या भैया या जो भी है, पिताजी काम करते हैं? हाँ चलिए, तो जो भी लोग विदेश में काम करते हैं, क्या उनका पैसा GDP में आएगा? नहीं आएगा। उनका विदेश में कमाया हुआ पैसा भी GDP में नहीं है, किसमें आएगा? GNP में आएगा। तो सोचिए, ये लोग हैं, देश को बहुत ज्यादा संभाल के रखा है इन लोगों ने। इनके पिताजी जैसे आप जैसे बहुत सारे लोग जो विदेश में काम कर रहे हैं, उनके रिलेटिव हैं या भैया पिताजी चाचा जी जो भी काम कर रहे हैं, बहुत बड़ा काम है। सोचिए, बिना कुछ किए भारत को बैलेंस कर रहे हैं। अगर विनोद जैसा, जैसे यहाँ एग्जाम्पल में है, विनोद नहीं है यहाँ पे, अगर ये ना रहे तो सीधे भारत से घटाया जाएगा। कुछ तो है जो ऐड कर रहा है, है कि नहीं? तो ऐसे ज्यादा से ज्यादा लोगों को बाहर भेजना जरूरी है यहाँ पे। अब हमारे यहाँ क्या है कि कई जना राजनीति में कहेंगे लोग कि भारत के बाहर जाके नौकरी कर रहा है, कनाडा में, अमेरिका में, ये कर रहा है, वो कर रहा है, तो भैया GDP में नहीं जोड़ रहा है, किसमें जोड़ रहा है? GNP में जोड़ रहा है। अमेरिका परेशान है कि भारत से इंजीनियर जा जाके अमेरिका वालों का नौकरी खा गया सब। समझ आ गया कि नहीं आ गया? कनाडा में तो पंजाबी चलने लगा। पंजाब पंजाब में, कनाडा में आप पंजाबी भी बोल देते हैं दो चार गो ढाबा में तो अंग्रेज भी समझ जाता है, ओ पुत्र खाना खाएगा। <laughs> अरे वही तो है सैमसंग। सैमसंग विदेश का विनोद है। ये बकलवा का सैमसंग क्या है? विदेश का विनोद है, हमारे यहाँ काम कर रहा है। ये वहां के GDP में जाएगा। यहाँ पे सैमसंग हमारे यहाँ के GDP में, अब वहां के GNP में, और ये हमारे GNP में, और यूएई के GDP में, यूएई के GDP में। समझ आ गया कि नहीं आ गया? किसी को कोई दिक्कत? तो हमारा GDP में क्या शामिल होगा क्या नहीं होगा, ये समझ में आ गया आप लोगों को? किसी को कोई दिक्कत? कोई दिक्कत किसी को? आगे बढ़ जाए। तो हमारे बताइए ध्यान से, अगर हमें देश को आगे ले जाना है तो हमें ये वाला वैल्यू को क्या करना पड़ेगा? बढ़ाना पड़ेगा। अच्छा, ये GDP GDP सब आदमी चिल्लाते हैं लोग कि हमारी GDP ये, हमारी GDP वो, जबकि हमारे काम में आता है GNP. तो हमें GNP GNP किसी ने कहते ही नहीं सुना है। प्रधानमंत्री से लेके वित्त मंत्री से लेके सब GDP के पीछे पड़ल रहता है, जिसमें बस विनोद का तो आप शामिल नहीं किए और जिसको शामिल किए वो आपका है नहीं, फिर भी इसके पीछे क्यों पड़े? ये बहुत सारी चीजों को दर्शाता है। देखिए, अगर आपका GDP ज्यादा है, मतलब आपके देश में प्रोडक्शन ज्यादा है, क्योंकि आपके घरेलू प्रोडक्शन ज्यादा है। जिस भी देश में प्रोडक्शन ज्यादा होता है वहां रोजगार ज्यादा मिलता है, फैक्ट्रीज वगैरह में रोजगार ज्यादा मिलता है, प्रोडक्शन क्या होगा? ज्यादा होगा। तो अगर आपके यहाँ का GDP ज्यादा है, मतलब आपके यहाँ रोजगार ज्यादा है। दूसरा, अगर प्रोडक्शन ज्यादा है तो सरकार को टैक्स ज्यादा मिलता है। सरकार को क्या मिलता है? टैक्स ज्यादा मिला है। खेती पे टैक्से नहीं है, पशुपालन पे टैक्से नहीं है। अब भारत में पचपन परसेंट लोग यही दोनों काम में लगल है, टैक्से गया, खेती पे टैक्स है नहीं है यहाँ पे। तो प्रोडक्शन जरूरी है, तो इससे क्या है, सरकार को टैक्स अच्छा मिल जाता है। दूसरा कि लोगों को रोजगार अच्छा मिल जाएगा, किसके वजह से? GDP के वजह से यहाँ पे, क्योंकि हर सबको गवर्नमेंट कितना रोजगार देगी यहाँ पर, गवर्नमेंट सबको रोजगार नहीं दे पाती है ना। नौकरी में जाने से पहले ही सरकारी नौकरी को हकीकत में है क्या कि आप ही जैसे लोग तैयारी किए होंगे, जैसे आप तैयारी कर रहे हैं, आज से पंद्रह साल बीस साल पहले जो पीढ़ी थी उसने भी तैयारी किया होगा, एग्जाम दिया होगा, सिलेक्शन कर दिए होंगे, सिलेक्शन के बाद चौपट कर दिए होंगे डिपार्टमेंट को। ये रियलिटी है, चौपट कर देते हैं लोग यहाँ पे। जो सिलेक्शन होके लड़के जाते हैं, अभी बहुत सारे टीचर वगैरह में हुए हैं तो कह रहे हैं कि वहां जाने के बाद सर डीमोटिवेट हो जाता है आदमी, बीस गो लड़के हैं सब, दस गो लड़के हैं सब। ये उनकी गलती नहीं है, जो पहले से व्यवस्था चली आ रही है उसकी गलती है यहाँ पर। तो यहाँ पर प्रोडक्शन होने से रोजगार बढ़ जाता है, सरकार को टैक्स बढ़ जाता है, और इन सब के अलावे जिस जगह की GDP ज़्यादा है वो यह बताता है कि वहां उत्पादन के लिए अच्छा माहौल है, तभी ना उत्पादन हो रहा है। अगर माहौल ही नहीं है तो उत्पादन ही नहीं हो पा रहा है वहां पर। क्योंकि अगर आप माहौल दीजिएगा, माहौल का मतलब बिजली टाइम पे होनी चाहिए, तभी तो उत्पादन होगा किसी चीज का। पता चला पटना में छह आठ घंटा दस घंटा बिजली कटे, चल चुका है यहाँ कोचिंग, पांच मिनट कटता है। कमर्शियल चीजों में ये कट, पावर सप्लाई कट आउट नहीं चलता है यहाँ पे। कमर्शियल चीजें महंगे ली जाती है, लेकिन होता है बताइए यहाँ पे आधा घंटा बिजली कट जाएगा, जनरेटर कितना दिन चलाएगा आदमी? अच्छा अच्छा मान के चलिए कट गया, जनरेटर चलाइए दिए, आपका फीस यही रह जाएगा, कॉस्टिंग बढ़ जाएगी यहाँ पे। तो अगर किसी चीज का प्रोडक्शन, किसी देश का घरेलू प्रोडक्शन GDP बढ़ रहा है, मतलब वहां पर उसका पूरा इकोसिस्टम डेवलप है, बिजली व्यवस्था ठीक है, सड़कें की व्यवस्था, सड़कों की व्यवस्था ठीक है। गढ़ा में कोई फैक्ट्री लगाएगा, ट्रैक्टर फंस जाए, उलट जाए, धाए दे, ट्रके उलट जाए, मतलब वहां का इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक है, वहां लॉ एंड ऑर्डर ठीक होगा। पता चला फैक्ट्री का गोदाम में चोरी हो गया, गोदाम सहित करकट उरकट सब नोच ले गया, GDP बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा। तो GDP अपने आप में एक बहुत बड़ी चीजों को दर्शाता है, बहुत सारी चीजों को दर्शा देता है। जैसे अगर कोई बच्चा मैट्रिक किया है तो क्या वो बताता है कि हम आठवां भी पास हैं, पांचवा भी पास हैं, नर्सरी भी किए हैं, तीसरा भी पास है? नहीं ना। आपकी लास्ट डिग्री इस बात का सबूत है कि उससे पहले का सारा आप कंप्लीट किए हुए हैं। जैसे अगर कोई ये कहेगा कि हम मैट्रिक भी किए हैं, इंटरो किए हैं, पीजी भी किए हैं, ग्रेजुएशन भी किए हैं, पीजी के बाद बोले ग्रेजुएशन किए हैं, कहे पीएचडी, अरे लास्ट बोल गधा कहीं क्या पीएचडी किया, हाँ पीछे सब किया होगा यहाँ पे, किया होगा कि नहीं होगा यहाँ पे। तो GDP एग्जैक्ट समझिए कि वो लास्ट डिग्री है किसी देश का, फटाक से पता है GDP सब समझ जाएगा। बिजली विभाग, अब देखिए जिसकी GDP पीछे प्रोडक्शन के मामले उसमें ये सब समस्या होगा। बिहार GDP के मामले में बहुत पीछे है, समझा गया। अभी यूपी जस्ट सेकंड नंबर पे टॉप पर कर रहा है यहाँ पे। अब बिहार GDP के मामले में पीछे चल रहा है। अब आप देखिए हर समस्या यहाँ मिलेगा। सबसे पहले कमर्शियल बिजली व्यवस्था उतनी नहीं मिलेगी, रोड ट्रांसपोर्टेशन एकदम रद्द मिलेगा आपको। 100 किलोमीटर चलने के लिए चार घंटा लगता है बिहार में। कौन कंपनी का मालिक आएगा 100 किलोमीटर चलने के लिए चार घंटा देगा? आप अपने गांव जाइए कहीं, 100 किलोमीटर मतलब चार घंटा क्या जाएगा, कभी कभी कोई फैक्ट्री नहीं आ सकती। मतलब पगला उगला है का कोनो जो आएगा यहाँ पे 100 किलोमीटर 25 की स्पीड से गाड़ी चलाने के लिए, काहे को आने वाला है यहाँ पे? आप जाओ नोएडा, इतनी फैक्ट्रियां लगी हैं, अगर आप पत्थर फेंकिएगा ना नोएडा में तो बिल्डिंग पे गिरेगा, संभवतः वो कोई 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 ना कोई कंपनी का ऑफिस होगा। 20 फ्लोर की बिल्डिंग है, 20 फ्लोर में कम से कम 200 कंपनी है।
हर कंपनी नोएडा गुड़गांव, नोएडा गुड़गांव, आदमी से ज्यादा सोचा फैक्ट्री है यहाँ पे। पांच बजे बजता है ना नोएडा और गुड़गांव में, कहा जाता है पांच बजे मत निकलना, सारी फैक्ट्रियां छोड़ती हैं सब कंपनियां, वहां पे जाम लग जाता है एकदम वहां पे। जबकि नोएडा गुड़गांव को इतना प्लान तरीके से बसाया गया कि जाम लग ही नहीं सकता। लेकिन हर चीज की कैपेसिटी होती है, जैसे हम आप लोग का बैच छोड़ दे तो बस बसा देना, कोई ट्रैफिक पुलिस देखते हैं यहाँ पे, सब नाश हो जाता है कि नहीं हो जाता है यहाँ पे, सब गया ट्रैफिक पुलिस का अपना व्यवस्था होता, सब जाइए भैया। कोई भी चीज एक रेगुलर वे के लिए बसा, एकदम अचानक सर्ज अप्लाई हो जाएगा तो कहां से हो पाएगा यहाँ पे। तो जो GDP होती है ये ताकत को दर्शाता है। अब मोदी जी ने 2019 में कहा था कि हमारी GDP के बारे में प्रोडक्शन के लिए कि हमारी GDP कितनी जाएगी। जैसे 800 रुपया है यहाँ पे, कितना है 800 रुपया, तो GDP ज्यादा रहना चाहिए कि नहीं रहना चाहिए? तो हम लोग अमूमन ना मिलियन बिलियन ट्रिलियन ऐसे जोड़ते हैं, तो अंग्रेजों सब ना तीन तीन जीरो लेके चलता है, हम लोग दो दो जीरो लेके चलते हैं। हजार दस हजार, लाख दस लाख, करोड़ दस करोड़, अरब दस अरब, खरब दस खरब, मतलब हम लोग ना दो दो जीरो लेके चलते हैं, वो तीन तीन जीरो लेके चलता है। तीन को जीरो लेगा थाउजेंड, फिर तीन को लेगा तो मिलियन, क्या हो गया मिलियन, फिर तीन को ले लेगा बिलियन, फिर तीन को लेगा ट्रिलियन, ऐसे लेते चल रहे हैं यहाँ पे। समझ आ गया कि नहीं आ गया यहाँ पे? बताइए, thousand million billion trillion trillion, समझ आ गया? मोदी जी बोले थे कि 2025 तक हमारी GDP 5 ट्रिलियन हो जाएगी। कितनी ट्रिलियन? 5 ट्रिलियन डॉलर की हमारी क्या हो जाएगी GDP. कब बोला था उन्होंने? 2025 तक। कितनी ट्रिलियन की बोली थी? 5 ट्रिलियन तक। 2025 तक चांसेज उतना भी नहीं है, बट पहुंचने की उम्मीद है। लेकिन 2026 तक, 26-27 तक हम लोग कितने हो जाएंगे? 5 ट्रिलियन। अभी हम लोग लगभग 4 ट्रिलियन पे पहुंचे हैं। कितने पे पहुंचे? 4 ट्रिलियन पे। बढ़ाना बहुत मुश्किल होता है ना। एक आपको लगा 4 से 5 होला में कौन चीज आता है, ट्रिलियन है, देखो ना जीरो कितना है, समझ आ गया कि नहीं? किसी को दिक्कत? अमेरिका का 35-40 है, हाँ 35 के आसपास है अमेरिका का, तो रसिया डूब रहा है यहाँ पे। भारत की GDP वाइज हम फिफ्थ नंबर पे हैं। कितने नंबर पे? फिफ्थ नंबर पे। हाँ, अरे पाकिस्तान तुम लोग को भी नहीं समझ में आया, तुलना किससे कर रहे हो यहाँ पे? पाकिस्तान की GDP वहां बम के अलावा बनता कौन चीज है? आगे बढ़े तो चाइना की GDP तुम लोग को देखो, हमारे यहाँ पे ना एक सबसे बड़ा उटपटांग चीज क्या है ना कि मीडिया और पॉलिटिक्स हमारे पूरे 140 करोड़ लोग को ना पाकिस्तान की ओर सेंट्रल कर चुका है। पाकिस्तान में अभी कुछ जो कुछ बचा हुआ है ठीक ठाक ना, वहां पे एगो प्याज का उत्पादन बचल है, टमाटर, प्याज और क्रिकेट। क्रिकेट ठीक ठाक खेल लेते हैं, देखिए हार जीत अपने जगह पे है, बट चलता है यहाँ पे क्रिकेट वगैरह वहां पे, समझेंगे कि नहीं? जितना अर्थव्यवस्था चौपट है उतना क्रिकेट चौपट नहीं है। बॉलिंग बैटिंग कमोबेश चलता ही यहाँ पे। श्रीलंका जैसा देश का जब क्रिकेट टीम इतना बेहतरीन आती है तो, तो छोटा सा, जितना बड़ा एरिया रहेगा अच्छे प्लेयर आ सकते हैं। बाकी उत्पादन के मामले में कहाँ आते हैं सब पाकिस्तान वाले, उनके यहाँ पे सब कुछ ज्यादातर डिफेंस बजट में ही चला जाता है। तो हम लोग को कंपेयर करना चाहिए चाइना से। कहाँ हमसे चाइना कितना आगे है, लगभग पांच गुना, लगभग चार पांच गुना ज्यादा हम लोग से। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? इस पे तुलना करके देखिए ना, मीडिया वाला लोग को कोई देर आ जाएगा लोग इस पे तुलना करने में। आप उसके यहाँ प्रोडक्शन ज्यादा है। अब आप बताइए, कोई भी देश या कोई भी विदेशी कंपनी जब अपनी कारखाना लगाती है तो जमीन पे आके नहीं देखती है, बाद में देखती है जमीन पे आके कि जमीन कैसे रेट है, कैसे क्या है। सबसे पहले उस जगह के डेटा मंगाती है, GDP कितना है, इधर GDP कितना है। GDP चाइना की, भारत की।